Hello guys, welcome to study skill success. आज की ये जो वीडियो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है बिकॉज आज की इस वीडियो में हम ऑल इंडिया कोटा 15% की सेकेंड राउंड की एक्सपेक्टेड कट ऑफ देखने वाले हैं। और मैं आपको भरोसा दिलाता हूं कि 99.99% आपकी ये जो कट ऑफ है वो इसी के आसपास रहने वाली है जो मैं आपको बताने वाला हूं। कैटेगरी वाइज बात करेंगे, जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, एससी और एसटी। तो अगर आपके मार्क्स इस जो मैं कट ऑफ बताने वाला हूं उसके अराउंड है तो डेफिनेटली आप पार्टिसिपेट कीजिएगा, आपको कोई ना कोई गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज तो मिल ही जाएगा, ये मैं आपको वादा दिलाता हूं। ठीक है, तो सेकंड राउंड की कट ऑफ जानने से पहले हम ये देख लेते हैं कि हमारी फर्स्ट राउंड की जो कट ऑफ है वो कितनी रही थी, क्योंकि एक दो बार रिवाइज हुई थी तो स्टूडेंट कंफ्यूज है कि फर्स्ट वाली सही थी या लास्ट वाली सही थी। ठीक है, तो सबसे पहले वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले 2020 के अराउंड अगर कंपैरिजन करें तो हमारी 2020 में जो कट ऑफ रैंक थी वो थी 12,348। अब आप सभी को रैंक अपनी पता है तो आप देख लीजिएगा। और अब की बार जो कट ऑफ रही थी वो रही थी 13,970। ठीक है, अब इतना डिफरेंस क्यों आया था, लो कट ऑफ क्यों गई थी, तो वो गई थी न्यू कॉलेजेस के चलते। जो न्यू कॉलेजेस यूपी में और काफ़ी सारे स्टेट्स में ऐड हुए हैं, उन्हीं न्यू कॉलेजेस के चलते ये जो आपकी रैंक है वो काफ़ी ज़्यादा नीचे गई थी, काफ़ी ज़्यादा इसमें हमें डिफरेंस जो है वो देखने को मिला था। इसी बीच ईडब्ल्यूएस की बात करें, 12,325 आपकी 2020 में थी और 15,662 आपकी 2021 में रही। ठीक है, ओबीसी की बात करें तो 12,353 2020 में थी, 14,930 आपकी 21 में रही। एससी की बात करें 69669 आपकी थी 2020 में, 78780 आपकी रही थी 21 में। और एसटी की बात करें तो 93479 आपकी 2020 में थी और 102589 आपकी 2021 में रही थी। अब सीधे चलते हैं राउंड टू की कट ऑफ पर कि 2020 में राउंड टू की कट ऑफ में क्या डिफरेंस रहा था और अब इस राउंड टू की कट ऑफ में क्या डिफरेंस रह सकता है, क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है हमारी आगे की काउंसलिंग का। ठीक है, तो यहाँ पर हम देखते हैं 2020 का। तो 2020 में आपकी फर्स्ट राउंड की तो थी 12,000 के अराउंड और सेकंड राउंड की होगी 15,000 के अराउंड, यानी कि यहाँ पर आपको डिफरेंस जो देखने को मिला था वो मोटा मोटा 3,000 का मिला था। 3,000 का डिफरेंस देखने को मिला था जनरल कैटेगरी में। तो इसी बीच अगर हम 21 की कट ऑफ को देखें तो 13,970 तो आपकी फर्स्ट राउंड की कट ऑफ थी 2020, 2021 की। तो सेकंड राउंड की अगर हम देखें तो आपका 4,500 से 5,000 का डिफरेंस आपको देखने को मिल सकता है, यानी कि आपकी अगर रैंक 18 से 19,000 के बीच है, ध्यान दीजिएगा, अगर आपकी रैंक 18 से 19,000 के बीच है तो आप जरूर पार्टिसिपेट कीजिएगा, आपको कोई ना कोई गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज डेफिनेटली मिल जाएगा, फिर चाहे वो तमिलनाडु का ही क्यों ना हो।
अब इससे बेटर ऑप्शन भी हो सकता है, वो क्या होगा वो मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। अभी कैटेगरी वाइज आप ध्यान दीजिएगा, जनरल कैटेगरी में आपका साढ़े चार हज़ार से पाँच हज़ार तक का डिफरेंस आ सकता है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट अभी फ्री एग्जिट करेंगे, क्योंकि फर्स्ट राउंड में फ्री एग्जिट कर सकते हैं। तो 21 में आपकी जो कट ऑफ है वो अठारह से उन्नीस हज़ार तक जा सकती है जनरल कैटेगरी की। अब, अब बात आती है ईडब्ल्यूएस की, तो ईडब्ल्यूएस में भी अगर 2020 की फर्स्ट राउंड की देखें तो 12,000 के अराउंड थी और सेकेंड राउंड की 15,000 के अराउंड, यानी कि मोटा मोटा यहाँ पर भी आपको थ्री के का डिफरेंस जो है वो देखने को मिला था। तो अगर ईडब्ल्यूएस की अगर हम बात करें तो आपकी जो कट ऑफ में डिफरेंस है वो साढ़े चार हज़ार से पाँच हज़ार, वही ट्वेंटी के के अराउंड आपकी कट ऑफ जो है वो रह सकती है। सेम आपका प्रोसीजर ओबीसी में भी है, क्योंकि उतना ही डिफरेंस आपका ओबीसी में भी रहा था, तो ओबीसी में भी आप मान सकते हैं उन्नीस हज़ार से आपका बीस हज़ार तक का डिफरेंस रह सकता है। डिफरेंस नहीं, उन्नीस हज़ार से बीस हज़ार तक आपकी कट ऑफ जो है वो जा सकती है। तो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, जनरल में आपका उन्नीस हज़ार तक और ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में अगर आपके मार्क्स जो है वो बीस हज़ार तक हैं, ट्वेंटी के तक हैं आपकी रैंक, तो आप डेफिनेटली पार्टिसिपेट जरूर कीजिएगा। अब बारी आती है एससी कैटेगरी की। एससी कैटेगरी में अगर आप देखें तो काफ़ी बड़ा डिफरेंस रहा था, सिक्सटी सेवेंटी के अराउंड आपका सेवेंटी थाउजेंड के अराउंड आपकी कट ऑफ थी 2020 में और 81,000 के अराउंड आपकी 2020 के सेकेंड राउंड में होगी। तो मोटा मोटा ग्यारह हज़ार का डिफरेंस यहाँ पर जो है वो देखने को मिला था। अगर यहाँ हम बात करें 21 में तो आपकी जो एससी की कट ऑफ है वो 97 के से 1 लाख तक, 97 के से 1 लाख तक आपकी जो कट ऑफ है वो जा सकती है, ठीक है, 97 के से 1 लाख तक। और एसटी की अगर बात की जाए तो एक लाख दस हज़ार तक आप अपनी कट ऑफ मान के चल सकते हैं, एक लाख दस हज़ार तक आपकी रैंक जो है वो हो सकती है एसटी कैटेगरी में। तो अब आप देख लीजिए, अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो अठारह से उन्नीस हज़ार, ईडब्ल्यूएस से हैं तो बीस हज़ार, ओबीसी से हैं तो उन्नीस से बीस हज़ार, एससी से हैं तो नाइन्टी सेवन के से वन लाख और एसटी से हैं तो एक लाख दस हज़ार तक आपकी रैंक है। इतनी अगर आपकी रैंक है तो डेफिनेटली यार आप पार्टिसिपेट कीजिएगा, आपको कॉलेज कोई ना कोई तो डेफिनेटली मिल जाएगा, चाहे फिर वो तमिलनाडु का ही क्यों ना मिले। अब अगर आपको कोई सा भी कॉलेज नहीं चाहिए, यानी कि आप नहीं नहीं चाहते कि आपको तमिलनाडु का कोई कॉलेज मिले जो कि न्यू आपके खुले हैं उनमें से कोई कॉलेज मिले, तो आप क्या कर सकते हैं, इतनी अगर आपकी रैंक है तो आप स्टेट की तरफ जा सकते हैं। अपनी 85% स्टेट कोटा में पार्टिसिपेट कीजिए, काफ़ी अच्छा कॉलेज इतनी रैंक पर आपको डेफिनेटली वहां पर जो मिल ही जाएगा। अगर आप ऑल इंडिया कोटा में फाइट कर सकते हैं, ऑल इंडिया कोटा में आपको सेकेंड राउंड में पार्टिसिपेट करके कॉलेज मिल सकता है, तो 85% स्टेट कोटा में तो आपको डेफिनेटली कॉलेज मिल ही जाएगा, वो भी अच्छा कॉलेज मिल जाएगा आपकी स्टेट का। तो अगर आप ऑल इंडिया की तरफ नहीं जाते हैं तो फ्री एग्जिट लीजिए यहाँ से, ठीक है, यहाँ से आप फ्री एग्जिट लीजिए और आप अपने स्टेट कोटा की तरफ जा सकते हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट को फ्री एग्जिट के बारे में नहीं पता है। अगर आप चाहते हैं कि मैं इस पर एक सेपरेट वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ यार मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी ये थी आज की वीडियो। होपफुली वीडियो आप सभी को अच्छे से समझ में आई होगी। अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी आपके ओपिनियंस है, कोई भी आपके डाउट्स है तो आप हमें, हमें कमेंट कर सकते हैं। कमेंट के अलावा आप मुझे Telegram पर मैसेज कर सकते हैं। नोट कीजिएगा, study skill success, ये Telegram चैनल है मेरा। इस Telegram चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिएगा। 6.1 के के अराउंड यहाँ पर फॉलोवर्स है। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे और भी ज़्यादा अपडेट्स जो है वो मिलते रहेंगे और यहाँ से आप मुझे पर्सनली भी बात जो है वो कर सकते हैं। ठीक है, बाकी यार अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good luck and have a nice day.